Hello everyone, welcome back to the channel. कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सब बहुत बढ़िया होंगे और मज़े में होंगे। तो जी अभी हो रहा है सुबह का टाइम, सुबह के सात बज गए हैं यहाँ पर और यहाँ मैं सब्ज़ी जो है वो छौंक चुकी हूँ। तो सब्ज़ी मेरी पक रही है धीरे धीरे। पत्ता गोभी आलू मटर की सब्ज़ी है मैंने बनाई है और आटा मैं लगा चुकी हूँ। तो जब तक सब्ज़ी पक रही थी और आटा लगा लिया था तो अभी टाइम था, तो मैंने जो है सैलेड काट के रख दिया है टिफ़िन में। और जो बर्तन है ना वो मेरे रात के जो धुले हुए थे वो भी मैंने लगा दिए हैं। तो अब यहाँ पर सब्ज़ी जो है वो ऑलमोस्ट रेडी थी, बस थोड़ी सी देर थी उसमें, तो तब तक मैंने रख दिया यहाँ पर तवा। तो और चकला बेलन रख के फटाफट से अब मैं यहाँ पर रोटियाँ सेक लूँगी। आज क्या था ना, आज मैं जल्दी उठ गई थी क्योंकि मेरी मम्मी को जाना था बाहर। मैं गई थी उनको बस में बैठाने के लिए छः बजे, तो बस टाइम से मिल गई, तो फिर मैं घर आ गई। तो मेरे पास आज काफ़ी ज़्यादा टाइम था, तो आराम आराम से आज मैंने अपना काम निपटा लिया। और इसके बाद यहाँ पर मैंने फटाफट से अब सेक ली हैं रोटियाँ और घी जो है वो गरम तवे पे रख दिया, घी का डब्बा, जिससे कि वो थोड़ा पिघल जाए। और अब रोटियों में मैं यहाँ पर घी लगा के और पैक कर दूँगी। उससे पहले जो ये एक प्लेट मैं लगा के ये मैंने ब्रेकफास्ट के लिए दे दिया हस्बैंड को। तो ये एक मैं एक डिब्बी में मैंने रख दिया है सैलड और एक में रख दिया है दही और एक टिफ़िन में यहाँ पर मैंने सब्ज़ी रख दी है। अभी ढक्कन नहीं लगाया है क्योंकि थोड़ी सी स्टीम निकल जाएगी ना, तो सही रहेगा। उसके बाद मैं ढक्कन लगाऊंगी और अब मैं एक टिफ़िन में पैक कर दूँगी रोटियाँ। तो यहाँ पर टिफ़िन पैक हो गया है। अब टिफ़िन वाले बैग में जो है ये सारे टिफ़िन के बॉक्सेस लगा के और एक साथ में रख दूँगी मैं स्पून। तो यहाँ पर टिफ़िन रेडी हो जाएगा। तो टिफ़िन जो है वो मैंने दे दिया था हस्बैंड को और फिर वो निकल गए। फिर मैं डोर वगैरह क्लोज़ करके आके फटाफट से जो है वो स्टार्ट करूँगी किचन की क्लीनिंग का काम, क्योंकि खाना बनाओ तो उसके बाद किचन काफ़ी मैसी हो जाती है। तो अब यहाँ पर पहले किचन को अच्छे से समेट दूँगी, उसके बाद फिर करेंगे आगे का काम। तो यहाँ पर जो आटा बचा था वो मैंने एक बॉक्स में करके रख दिया है। चकला बेलन जो है वो रख दूँगी मैं प्लेट में ही, थाली में पानी भर के, जिससे कि वो थोड़ा सा गल जैसे जाएंगे, फिर उसके बाद उनको धोने में आसानी रहेगी। और जो सब्ज़ी बची हुई है ये सब्ज़ी भी एक टिफ़िन में करके रख दूँगी। तो अब ये सब्ज़ी जो है वो लंच में यूज़ हो जाएगी, साथ में बन जाएंगे लंच में दाल चावल।
तो बस कुछ इस तरीके से काम चल रहा है। यहाँ पर सब्जी वगैरह जो सारा सामान है ये सब मैंने समेट दिया है। इसके बाद फटाफट से kitchen जो है वो पोंछ लूँगी, गैस स्टव यहाँ पर पोंछ लूँगी जिससे कि अच्छे से साफ़ हो जाएगी। हालांकि अभी मुझे अभी के लिए लंच पैक करने के लिए फिर से kitchen में आना है, लेकिन अगर आधे एक घंटे के लिए भी kitchen ऐसी फैली रहती है ना तो मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। तो एक बार मैं क्लीन कर देती हूँ और फिर दोबारा से उसके लिए जो है ब्रेकफास्ट वगैरह बनाती हूँ। और फिर मैंने दूध चढ़ा दिया था गर्म होने के लिए, दूध आ गया था, अपने लिए चाय बनाई और अपनी चाय और पानी वगैरह पी ली। और उसके बाद अब मैं आई हूँ kitchen में वापस। और अब मैं यहाँ पर ना, ना सूजी और बेसन जो है वो मिक्स करा है मैंने इक्वल इक्वल अमाउंट में, और उसमें दही डाल के इसको अच्छे से मैंने ना रख दिया है भीगने के लिए, क्योंकि इससे मैं बनाऊंगी अभी के लिए चीले। तो पहले मैंने वो भिगो दिया क्योंकि जिससे कि उसको ना टाइम मिल जाएगा। अभी करीब मेरे पास हैं बीस से पच्चीस मिनट हैं, आ, मतलब अभी के लिए लंच रेडी करने के लिए उससे पहले। तो फिर मैंने ना वो भिगो के बैटर रख दिया, तो वो बीस पच्चीस मिनट फूल जाएगी सूजी। उतनी देर में अब मैं लगा लूँगी फटाफट से झाड़ू। तो मैंने बस अपने झाड़ू उठा ली है, जो शूज़ वगैरह हैं जो बाहर रखे हुए थे उनको सबको मैंने शू रैक में लगा दिया अच्छे से। और इसके बाद जितने भी जो मैट्स वगैरह होते हैं ना फ्लोर पे, वो सब मैंने हटा दिए हैं। तो बस अब यहाँ पर मैं फटाफट से ना सारे सामान हटा हटा के और अच्छे से झाड़ू लगा लूँगी, क्योंकि सुबह की जो झाड़ू है ना वो अच्छे से अगर लग जाती है, आपने सारा सामान जो है वो जगह पर रख दिया और अच्छे से झाड़ू लगा ली, तो फिर उसके बाद ज़्यादा टाइम नहीं लगता है क्लीनिंग में। तो मेरा जो झाड़ू लगाने का रहता है वो यही रहता है कि अच्छे से मैं झाड़ू लगा दूँ, जो भी सामान मुझे फ्लोर वगैरह पे दिखता है उसको उसकी जगह पे लगा दूँ जितना भी पॉसिबल हो जाए, क्योंकि इस टाइम पे ये जो गैप होता है ना ये बस बीस पच्चीस मिनट का ही गैप मिलता है। उसके बाद फिर मुझे अभी को भी उठाना है। तो अभी झाड़ू लगाते लगाते ना मैं उसको बीच बीच में बोल रही थी कि बेटा अब आप उठ जाओ, उसको दूध मैंने दे दिया था जब अपनी चाय बनाई थी तभी, तो सभी को भी उठा के बैठा दिया है। और अब मैं पहले ना उसके लिए ब्रेकफास्ट बना दूंगी, उसका लंच पैक कर दूंगी, फिर उसको ले जाऊंगी रेडी करने के लिए। तो आज मैं अभी के lunch box के लिए बना रही हूँ बीट रूट एंड कैरेट का चीला। तो मैंने यहाँ पर बीट रूट जो है वो घिस लिया है एक छील के, और एक गाजर लेके मैंने यहाँ पर घिस ली है। और उसमें ऐड करूँगी थोड़ी सी बारीक बारीक कटी हुई प्याज, और उसको अच्छे से जो मैंने बैटर भिगोया था ना सूजी और बेसन का, उसमें मिक्स करके चीले में बना दूँगी। और यही चीला जो है वो मैं उसे थोड़ा सा यहाँ पर खिला दूँगी और बाकी मैं जो है वो रख दूँगी टिफ़िन में। तो जब ना मैंने उसको ये खिलाया ना ब्रेकफास्ट में, तो उसको बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। उसने बोल दिया कि मम्मा मैं ये नहीं लेके जाऊँगा, आप मुझे कोई और चीज़ दो।
बोला कि मुझे बिस्किट दे दो, लेकिन मैंने उसको ना फिर बिस्किट दिया नहीं। उसको बोल तो दिया था कि ठीक है बेटा मैं बिस्किट रख दूँगी, लेकिन मैंने बिस्किट रखा नहीं। और आप यकीन मानिए कि जब वो टिफ़िन वापस आया स्कूल से तो वो पूरा ना खा के आया था, बस एक दो बाइट ही उसमें बचे हुए थे। तो फिर बाद में मैंने पूछा तो उसने बोला कि हाँ मम्मा अच्छा लगा। तो ऐसे ही होता है ना, जब बच्चे बोल देते हैं कि मम्मा ये अच्छा नहीं लग रहा, तो हम उन्हें ना दूसरा ऑप्शन दे देते हैं और फिर बच्चा वो वाली जो चीज़ है जो हमें पता है कि हेल्दी है और वो नहीं खाता है। तो एक बच्चों को खिलाने का ना सबसे अच्छा तरीका है कि आप उस टाइम उनको कोई दूसरा ऑप्शन मत दो। जब उनको भूख लगी है तो उनको बोलो नहीं बेटा यही खाना है, और सबसे अच्छा है कि स्कूल में दे दो, तो उससे वो आराम से खा लेंगे और उनका टेस्ट भी जो है वो डेवलप हो जाएगा। बस टिफ़िन लगाने के बाद चली गई थी मैं अभी को रेडी करने के लिए।
और ये हो गया है अभी रेडी। आओ उधर नहीं जाओ, उधर नाली के पास क्या कर रहे हो? आओ वॉक करेंगे। क्या दौड़ के? रन रन।
मम्मा बैग और बोतल उतार दो।
क्यों?
क्योंकि इनकी
रन, सीधा रन करो।
तो थोड़ी देर अभी को ऐसे ही वॉक कराई, क्योंकि धूप भी थी ना, तो थोड़ी सी धूप भी बच्चे को मिल जाएगी। और उसके बाद उसको थोड़ी सी रनिंग कराई और फिर उसकी वैन आ गई थी, वैन में उसको बैठा दिया और तुरंत ही मैं चली गई थी वॉक करने। और इस टाइम टाइम हो रहा है नाइन फोर्टी फाइव। अब आप लोग सोचेंगे कि इस टाइम पर वॉक करने का क्या मतलब है, तो एक्चुअल में क्या होता है कि मैं काफ़ी दिनों से सोच रही थी कि विंटर्स में जो है वो बिल्कुल ना एक्सरसाइज वगैरह का कोई रूटीन नहीं रहा है, पूरा टाइम ऐसे ही गया है। तो बॉडी ना बहुत ऐसा मुझे फील हो रही थी जाम जाम जैसी, क्योंकि आप बिल्कुल भी अगर एक्सरसाइज वगैरह नहीं करते हो, वॉक नहीं करते हो ना, तो बॉडी का ना स्टेमिना भी कम हो जाता है। और फिर हम ना अगर कभी हमें चलना वगैरह पड़ता है ना तो बिल्कुल भी नहीं हो पाता। वो चीज़ आज मैंने फ़ील की। तो मैं बहुत दिनों से ना सोच रही थी कि वॉक करूँ, लेकिन टाइम का कोई हिसाब ही नहीं हो पा रहा था। सुबह बहुत जल्दी हो नहीं पाता, उठते ही मुझे ना हस्बैंड के लिए लंच बनाना होता है और फिर जो बीच में गैप होता है उसमें मैं जा नहीं सकती, क्योंकि अभी को फिर कैसे अकेले छोड़ के जाऊँ। तो फिर ना, और सुबह बहुत जल्दी उठने का ऐसा है कि रात में ना मेरा शेड्यूल कुछ ऐसा है कि रात में बारह साढ़े बारह बज जाते हैं सोने में, तो सुबह बहुत जल्दी ना मैं सच बताऊँ तो मुझसे उठा भी नहीं जाता। तो फिर ना मैंने सोचा कि ठीक है अब इस टाइम पे ही मैं वॉक करूँगी। मैटर ये नहीं करता कि टाइम क्या है, किस टाइम पर हम कर रहे हैं, मैटर ये करता है कि हम वो काम कर पा रहे हैं। तो बस मैं गई और मतलब पंद्रह बीस मिनट मैंने वॉक किया।
और ना पंद्रह बीस मिनट में ऐसा लग रहा था मैं इतनी ज़्यादा थक गई थी ना तो मतलब बॉडी का स्टैमिना सच में डाउन हो जाता है जब हम नहीं करते हैं रेगुलर कोई फ़िज़िकल एक्टिविटी। घर का काम अलग है, लेकिन एक्सरसाइज और फ़िज़िकल एक्टिविटी, वॉक वगैरह ज़रूर करनी चाहिए। थोड़ा सा टाइम ना अपनी बॉडी के लिए भी निकालना चाहिए हेल्दी रहने के लिए, क्योंकि अगर हम हेल्दी रहेंगे तभी हम घर में भी अच्छे से काम कर पाएंगे और खुश भी रहेंगे। तो बस वॉक करी और वॉक करके बस आई, मैं दो चार मिनट बैठी, पानी वगैरह पिया और उसके बाद फटाफट से मैं लग गई थी सफाई में। तो सबसे पहले जो है ना वो मैंने बेडरूम की क्लीनिंग करी है, क्योंकि झाड़ू तो पहले लगी गई थी, बस ऊपर की जो डस्टिंग है, बिस्तर वगैरह सही करना, ये सब करना था, तो ये सब काम किया मैंने। और उसके बाद लॉबी में जो टेबल रहती है उसकी डस्टिंग कर दी। और वैसे ना आज थर्सडे है और थर्सडे को कहते हैं हमारे यहाँ कि ज़्यादा ना साफ़ सफाई डस्टिंग वगैरह नहीं करनी चाहिए, पोछा भी नहीं लगाते, मेरी मम्मी भी मना करती हैं पोछा के लिए, लेकिन ना मन ही नहीं मानता, अगर डस्ट वगैरह दिखती है, कहीं गंदा दिखता है तो बिल्कुल भी ना मन नहीं मानता है। तो मैंने हल्की फुल्की सी डस्टिंग कर दी थी और पोछा भी लगा दिया था। और पोछा लगाने के साथ साथ ही मैंने फ़ैन भी चला दिया था, तो यहाँ पर सूख गया। इसके बाद सारे जो मैट्स वगैरह उठाए थे, जहाँ जिसकी जगह है वो सब मैं मैट्स वगैरह अच्छे से लगा दूँगी। और लगाने के बाद मैं चली गई थी नहाने, नहा के आके फटाफट से जो है मैंने अपनी कर ली है पूजा। तो बस भगवान जी का दीपक जला दिया, पूजा कर दी। तो अब मुझे करना था ब्रेकफास्ट, लेकिन ये कपड़े जो थे ना ये रखे हुए मुझे दिख गए। एक्चुअल में क्या था, कल इवनिंग में मशीन लगाई थी तो फिर मैंने ना सुखाए नहीं थे कि क्या फ़ायदा अभी डालूंगी फिर मैं उठाऊंगी और उसके बाद फिर सुबह डालूंगी बाहर, तो इसलिए मैंने ना ऐसे ही बकेट में भर के रख दिए थे। तो अब मैंने सोचा पहले मैं इनको ना सुखा देती हूँ, जिससे कि फिर मैं आराम से सुकून से बैठ के ब्रेकफास्ट करूँगी। वरना अगर मैं पहले ब्रेकफास्ट करूँगी तो फिर मुझे ये लगेगा जल्दी से उठ जाऊँ और मैं वो कपड़े सुखाने हैं, मतलब एक दिमाग में रहेगा। और अगर मैं ये काम भी कर लूँगी ना तो फिर मेरे को ये सेटिस्फेक्शन रहेगा कि हाँ अब सारे काम निपट गए हैं, अब मैं आराम से बैठ के अपना ब्रेकफास्ट कर सकती हूँ। तो बस मैंने ये जो कपड़े हैं ये भी फटाफट से सुखा दिए और अभी धूप भी काफ़ी अच्छी आ रखी है तो कपड़े ना टाइम से डल जाएंगे तो सूख भी जाएंगे। तो बस कपड़े यहाँ पर सुखाने के बाद फिर मैं जाऊँगी नीचे और अपना ब्रेकफास्ट वगैरह करूँगी और उसके बाद फिर वीडियो एडिटिंग वगैरह का जो भी काम है वो करूँगी, क्योंकि उसके बाद टाइम हो जाता है अभी के आने का, फिर बच्चे के साथ कुछ ना कुछ रहता है, बिज़ी हो जाते हैं। तो फ़िलहाल इसी के साथ अपनी इस वीडियो का करूँगी मैं यहीं पर एंड। आई होप आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो किसी भी वजह से तो लाइक कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी, क्योंकि आप लोगों के कमेंट से ना सच में बहुत मोटिवेशन मिलता है आगे काम करने के लिए। तो मिलती हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care, stay beautiful always.